भाई एक शर्मा की एक नहीं वीडियो में आपका स्वागत है कैसे आप लोग उमीद करता हूं अच्छे होंगे मैं भी बहुत बढ़िया हूं भाई आज है न हम गाड़ी चलाना सीखेंगे मतलब मेरे बहुत भाई होंगे जिनको गाड़ी नहीं चलानी आती होगी वो वीड गाड़ी सीखने में भाई जो लड़कियां भी देख रही है ना बहनों आपको भी बहुत असानी हो जाएगी कुछ ऐसी टिप्स बता दूंगा आप लोगों को कि आप भूलोगे नहीं वो टिप्स अगर आपने एक बारी उनको अच्छे से याद कर लिया तो ज्यादा तर बाई चलो आज इसी को साथ करते हैं पहले तो मैं आपको चीजळे समझा देता है और क्षी यह दो आप तो आप ये चीज मत भूलना ठीक है मतलब मैं याद करने बता रही कि यह मैं सब्हक्राइक要DностиP यह ओते हैं आपकी गाड़ी का सब्सक्राइब वता है कराश्चा सbon ветर हए सब्सक्राइबра और उसको 000 कर लेते हैं तो मतलब यह स्तुई 1 पर है और in 2000 करा तो ए मिनेट में जो इंजिन की बेल्ट हो 1000 भार घूम रहे हैं बहुता हूल मतलब अपनी के आप से बता रहा हूं मैं हाला कि बीच में दबाऊगे तो हर गाड़ी का बीच में बचेगा आप यहां पर दबाऊगे यह आपका होन होता है दूसरी चीज यह देखो यह होता है गेर अब इसका ध्यान से इस पिक्टर को समझो पहले वन टू थ्री फॉर फिफ्ट रिवर्स कुछ गाड़ियों में छे गेर भी होते हैं जिसमें रिवर्स वाला उठाके लगाते हैं मेरी वाली में पांच ही है ठीक है मैं आपको समझाता हूं आपने सबसे पहले क्या करना है आपने कलच दबानी है बिना कलच दबाए कभी भी फिर केर नहीं बदलना भाई खुल दबाओगे गेर बदलोगे ठीक है एक लगादिया फिर्स फिक्टर याद रखना आप ये लगा दिया फ्रस्ट गयर फसके। लगेगा इसे यूं करके और यूं यह लाइन ना यह होता है नूटरल ठीक है बाई यह नूटरल गयर है इस तो मैं क्या करता हूं मैं इसको फर्स में लगाया और इसी के साथ यूं इसके लगा देता हूं तो यह थोड़ा आसान भी है थड़ और फोर्थ की तरह ही है यह फिक्सर समझ लो मिरे भाई आप इसको बेशक श्रीन शॉट ले लो अपनी गाडियों में जाके देख लो जाद फिर नूट्रल फिर फोर्थ फिर नूट्रल फिफ्ट और फिर यह रिवर्स आपका ऐसे ऐसे गाड़ी का गयर काम करता है ठीक है यह याद रखलो आप चुतर देखो गया आप इस चुतर से हम आराम से समझ जाओगे वाई यह होता है गाड़ी का हैंड ब्रेक इसको नीचे क यह आपका होन होता है अभी आपने इनिवर्स चीजह का ध्यान रखना है ठीक भाई दूसरी चीज भाई जो बहुत मतलब लोगों के साथ दिक्कत होती है जो मेरे को दबाऊं और वह combination ना बैठने की वाज़े से घाड़ी खाके द जटका बंद जटका खाके गाड़ी बंद हो जाती है और फिर बड़ा दिमाग खराब होता है फिर पिर फिर फिर गेर लगाया फिर बंद फिर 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 लगाया और बहुत इरिटेशन होती है बाई सचमे कसम से मन करता है कि छोड़ दो भाई मैं नहीं सीख सकता मैं ओटोमेटिक गाड़ी ले लूँगा और वह चलाओंगा लेकिन यह बात है अगर कोई बंदा ओटोमेटिक से सीख लेता है तो भाई उसको मैनूल गाड़ी चलाने में दिक्कत होती है प्लस अगर कभी जाम में बहुत लोगों को दिक्कत आती है तो यह चीज मैं आज आपको समझाने वाला हूं अब यह गाड़ी की चावी मैंने अंदर लगाई इसे करा एक पर यह आगई बैटरी पर अभी इसका यह ओन हो जाएगा यह ओन होगे इसका ठीक है यह आगई भाई हमारे इंस्रूमेंट क्लस्टर की सारी लाइट है अब इसके बाद आपने गाड़ी स्चार्ट करनी है भाई जो आजकल की गाड़ी आना वो होती है क्लस से बाई यह बी एक रीजन हो सकता है मानलो अगर आपकी गाड़ी गेर में रह जाए तो यह आगे नहीं भागेगी वरना जो पहले की गाड़ियां होती है वह आगे बाग जाती थी अगर गेर में लगी रह गई तो चलो मैं आपको करके दिखा देता हूं यह देखो यह मैंने और ही क्योंकि मैंने यह पैर ही नहीं रखा हुआ मैं क्लेश पर रखूंगा यह लो भाई गाड़ी होगी स्टार्ट जैसा मैंने आपको बताया था आर्पीम का मतलब होता है रोटेशन पर मिनट मेरी गाड़ी बिल्कुल खड़ी है तो आप देखो यह है अभी 600 या 700 के ब आर्पीम बढ़ता रहेगा रेज जितनी देलो आगे नहीं जाएगी सिर्फ आर्पीम बढ़ता रहेगा ठीक है अब बहुत लोगों के साथ जो दिक्कत होती है वो मैं आभी आपको बता देता हूं यह दबाया क्लच पहला स्टेप है क्लच दबाओगे बिना क्लच गाड़ी सीखता था मेरे साथ भी दिक्कत होती थी बहुत इरिटेशन होया घरती ठीक है के बाई गाड़ी चलो और तो बंद हो जाती है अब इसको फिर शाट करोगे तो तेल फुक रहा है आपका बिना मतलब का गाड़ी जितनी बार और तेल को सक करेगी पाइप के अंद करना है कि यार ऐसा कॉंबिनेशन बैठे के यह भी मैं धीरे धीरे छोड़ दूँ और उसके बाद मेरी रेस भी धीरे दीरे चली जाए तो इसको है ना आप ऐस हिसाब से बनाओ के थोड़ी सी रेस दे दो पहले जो होता है देखो जैसे यह बंद हो जाती है गाड़ी ऐसे बहुत लोगों के साथ होता है कि भाई क्लच छोड़ोगे और गाड़ी आपकी बंद हो जाएगी लेकिन मैं आपको तरीका बता रहूं आप वह ध्यान रखना नहीं हो पाता यार बहुत लोगों से कि भाई वो तुरंद वो जटके मारे यह मालो यह यह चोड़ दी क्लच यह जटका खाके गाड़ी बंद हो जाती है तो अभी देखो गेर में इसको मैं न्यूट्रल कर दूंगा आप दुबारे यहां पर आओ ठीक है आप इसको यह वाला यह टाम समझ लो आप क्लच और रेस के बीच का कॉंबिनेशन समझ लोगे आपकी नईया पार है वाई ठी आती है भाई वह इसका कॉंबिनेशन बहुत अच्छे से जानते हैं मैं न्यू के लिए बता रहा हूँ भाई जो आपका रेस का पैर है ना आप उसको थोड़ा हाई कर लो मतलब मालो यह गाड़ी खड़ी हुई है अभी इसका रप्यम इतने पर है यह देखो अभी इतने इसका रखता हूं यहां पर माला राओ रेस मेंने यहां रख्या हुँ है और आब मैं धीरे-धीर धीरे चली duo इंशलने लग गई जल रिए द्खर होगाई यह वाई जणने लग गई अब भाई इसमें भी बहुत लोगों को यह confusion रहती है कि गेर कब बदलना है तो भाई गेर कब बदलना है वो सिंपल सी चीज है मानलो यह मैंने गाड़ी फर्स्ट गेर में लगा रखी है और अभी इसकी मिनिमम स्पीड इतनी है ठीक है वैसे तो आजकल की गाड़ियों में आपको शो हो जाता है लेकिन ज लगा सकते हो यह मैंने घर लगा दिया अं मैंने सब चोड़ दिया एक साब चोड़ दिया तो यह दो की मिनिमम्म स्पीड है दसकी 10GS1 की स्पीड के बाद मैं ठीक है वैसे तो यह लेकिन कोई बात नहीं हम नहीं करेंगे यह चीज तो हो गई पहलंशंसथे कर दो जो वह जहटका कैसे करें एक बार दुबारा मोड़ लेता हूं कि ये करते मैंने नूट्रल में ठीक है कि ये क्लच पर मैं ऑगρχा लगा यदुसरी भात वह जहतका लगेगा वह थेज कर जाद होएगा ब्रेक का ठीक है वाई मैंने जो चीज बताए दी वह ध्यान रखना जो एक्सपार्ट हो चुके उनको नहीं कह रहा हूं मैं फिर से बता रहा हूं कहीं मेरे को ग्यान देने आ जाए कमेंट बॉक्स में मैं दुबारा से वही बता रहा हूं कि यह लगाया आपने फर्स्ट गे हरो आदीक है नहीं पहलो दो तरीके होते आपके पास कैसे भी नीरल कर लो थे किसे मानलो यह में चल रहा हूं अगे ठीक है along कि यह मैं चल रहा हूं अब मैंने गाड़ी तो कर ली नियूट्रल में गाड़ी को कुछ नहीं होगा गाड़ी नूट्रल में भी चलती रहेगी लेकिन आप ब्रेक मार लोगे यहां पर दीड़े दीरे तो जहां पर आपकी गाड़ी रुखेगी वहां पर आपको ब् ठीखा दी आप जो मैंवाल कडी सीखना में जैसे से मान लो यह मैने मारा ब्रेक और मेर को कोई कहेगा ना भाई खड़ी चोड़ तो मैं ये लो ये चल गई मेरी गाड़ी ठीक है मेर कोई दिक्कत नहीं मैं कोई जाधा रेस नी दい पहले ना मैंने कोई जाधा क्लेच मैंने हराम-राम से छोड़ा मैं मिलकुल अपनी ये मारा बेन ब्रेक ठीक है? यह यह लो. मेरी गाड़ी चलने लग गई. क्योंकि भाइ मेरको आपती यह गाड़ी चलानी. मैं उन भाईयों के लिए बता रहा हूँ या बहनों के लिए बता रहा हूँ जो भी विदियो देख रहे हैं भाई लाइक जरूर करते ना. ठीक है? वह 1100 पर लेके जाता था और फिर क्लत छोड़ता था वरना उससे पहले मेरी इतनी गाड़ी रुखती थी इतनी इरिटेशन होती थी इतनी फ्रस्टेशन होती थी क्या बता है ठीक है यह मानलो मैं इधर आके गाड़ी मैं रोक दी ठीक है मानलो आप नए ड्राइवर हो और आ यह ऐसे क्लत छोड़ देंगे तो उनकी गाड़ी चड़ाई पर चड़ जाएगी लेकिन जो लोगों को नहीं आता है उनको मैं बता दूं भाई यह होता है इसको खेश दो उपर तक ठीक है और आप वैसे ही करो जैसे आप नॉर्मल में गाड़ी चलाते हो आप ऐसी करो यह सिम्पल सी बात है हैंड ब्रेक खेच दो उपर पूरा उसके बाद नॉर्मल वैसे ही करो जैसे आप गाड़ी चलाते हो और उसके बाद एंड्रेक कट दे सी नीचे कर दो यह यह बाई चलाने में और कुछ नहीं है सीट बेल्ट वगर जरूर पहनो यह वाला शीशा यूज लिए बी चुआ कर सकते होरं अर्वेंबी उसकर सकते हैं आपकी मरजी है मैं तो वाला शीशा यूज करता हूं मैं इन दोनों को तो करता हूँ तो यामवा में फस गह भाई पीछे कोन है इदर कोन साइड में कोई खरोच नि मार देगा कि मैं यह करता हूँ इसमें पीछे वाली गाड yo दिखती रहती हैं तो ऐसी कुछ वीडियो थी भाई मैं होप करता हूँ आपको थोड़ी बहुत तो समझ लगी होगी मतलब थोड़ा बहुत तो आप ट्राय करोगे भाई यह नहीं गहरा मैं के लेकर गाड़ी यह वीडियो देखके और भाई सब चल दिये चावी लेकर चलो कमें बहुत लोगरेंस की कैसा नहीं अरुक्व बेंग वाल शब्सक्रीए लेकिन को नहीं आएंने जैसे ही इसने यहां हिते हैं वाले एक दे लिए आचा आपा पापा ने गेर बदला यह कुछ भी पैसा ना कुछ हमने कीसी से चलाने के लिए उस दिन बहुत लेकर चली गए थे दा पर देखा है फिर एक बार चला लो एक बार मारी थी उसमें स्विफ्ट गाडी थी वह भी हमारी वाइट कलर की पहले सुफ्ट थी यहां पर तो बस यह यार आप मैनत करा करो और यह जो बंद होती है ना जटका जिसको मैंने नाम टाइटल दिया है इस दजटका को overcome करने का भाई वही तरीका है कि रेस थोड़ी जादा दे दो और उसके बाद अराम अराम से अपना clutch छोड़ दो गाड़ी दजटका नहीं होएगा ठीक है बाई ऐसी कुछ वीडियो थी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो ना तो लाल सा जो बटन है बस देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद यग्येशर्मा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्यू सो मच बाई